हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. Dear, आज कभी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ आपके पार्टनर की छुपी हुई फीलिंग्स आपके लिए। आपके पार्टनर आपके पीठ पीछे वो आपके बारे में क्या महसूस करते हैं। हो सकता है आप लोग नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में भी हो, ठीक है। अगर आप नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो या सेपरेशन में हो या बातचीत हो रही है, मैं यहाँ पे उनके ट्रू इंटेंशन देखना चाहूँगी कि आपके पीठ पीछे वो आपके बारे में क्या सोचते रहते हैं। चलिए, सच और झूठ और रियलिटी क्या है, ठीक है। <clears throat> One number, four number, two number, three number and one number. यहाँ डेट ऑफ बर्थ भी हो सकता है और मंथ भी हो सकता है, या आने वाले टाइम में ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। देखिए, इनके दिलो दिमाग में हमेशा से न्यू बिगिनिंग की एनर्जी रहती है, ठीक है। इस पर्सन के अंदर जो भी है फीलिंग्स, वो कहीं ना कहीं हमेशा न्यू बिगिनिंग की एनर्जी रहती है कि वो आपसे पहले बात करें। लेकिन आप आजकल हर बात पे उन्हें इग्नोर करने लगे हो और आपको पता है यहाँ बहुत सारे व्यूअर्स के आपके पार्टनर के लाइफ में दो माइंड हैं या दो चॉइस हैं। Two of pentacle, Capricorn, Taurus, Virgo की एनर्जी है, ठीक है, और लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई की एनर्जी है, पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो की एनर्जी है, एरिस, लियो एंड सैजिटेरियस की एनर्जी है। तो यहाँ फोर ऑफ वॉन्ड्स की भी एनर्जी है। आपके पर्सन हर हाल में आपके साथ मिलने की प्लानिंग करते रहते हैं, बट ये प्लानिंग बहुत करते हैं और डिसीजन जो है वो कम लेते हैं। न्यू बिगिनिंग के चांसेस जो हमेशा इनके प्लानिंग में चलती रहती है और यहाँ चांसेस दिख रहे हैं कि वो हर हाल में आपसे मिलना चाहेंगे, लेकिन रह रहकर ये फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में आते हैं, मतलब सेपरेशन, मतलब सोने वक्त इस पर्सन के अंदर ना बहुत सारी बातें चलती है जो कभी इमोशनल हो जाते हैं और कभी बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक हो जाते हैं। देखिए, आपको मनाना और आपके विश्वास को जीतना ये थोड़ा मुश्किल है, ऐसा वो सोचते हैं। शायद इन्होंने आपको हट किया है, कंफ्यूज किया है। तो कहने का मतलब आपके जो अंदर का विश्वास जो है और आपको मनाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि उन्हें लगेगा कि अगर वो आपके तरफ आते हैं तो वो मतलबी यानी मतलब से आते हैं, सेल्फिश है वो। लेकिन उनके दिमाग में आप एनी टाइम हो, मतलब ये आपको दिमाग से एनी टाइम स्पाई करते हैं, न्यू बिगनिंग चाहते हैं, आप पर नजर रखते हैं, आपके आसपास के माहौल पर भी बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं। आपके यहाँ कौन आ रहा है, आप किससे बात कर रहे हो, आप कहाँ जा रहे हो, आप क्या कर रहे हो, ये अपने फ्रेंड के थ्रू भी या अपने आप से भी, क्योंकि यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल्स की भी एनर्जी है, तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि बहुत सारे व्यूअर्स आपके पार्टनर इस तरह स्पाई भी करते हैं, ठीक है, जानने की कोशिश करते हैं आपके बारे में। ये पर्सन सिर्फ प्लानिंग करते हैं, मैंने बोला ना, ये पर्सन सोते समय कभी इमोशनल हो जाना, कभी गुस्से में आ जाना, कभी स्ट्रेस लेना, ये इनकी आदत सी बन गई है। देखिए ये पर्सन जो है ना, आपको मनाने के लिए माफी तक मांग सकते हैं या कुछ झूठ भी कह सकते हैं। मतलब आपको मनाने के लिए, एक चांस लेने के लिए, आपसे प्यार पाने के लिए ये थोड़ा झूठ का भी सहारा ले सकते हैं। और ये झूठ बोलना और चीजें छुपाना इनकी आदत है। लेकिन सबसे बड़ी बात, कभी-कभी इनके चेहरे पे मुस्कान आ जाती है, ठीक है, जब आप उनसे फाइट करते हो, लड़ते हो और फिर से उन्हें हक करते हो या फिर आप इमोशनल हो जाते हो, तो देखिए कुछ ऐसी बातें हैं जो याद करते हैं, बट यहाँ पे वो इमोशनल भी हो जाते हैं और स्माइल भी करते हैं। लेकिन कभी-कभी आप इनको इतना इग्नोर करते हो कि इनकी क्रोध, गुस्सा बढ़ जाती है। लेकिन इस पर्सन की एनर्जी में ये दिख रहा है कि इनकी मेंटली भी जो एनर्जी है स्ट्रेसफुल है, बट ये अपने, अपने आप को हील करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। कभी-कभी इनका मन होता है कि वो आपकी तरफ ना झुके, ठीक है। ये पर्सन की एनर्जी कभी-कभी होती है कि मैं ही क्यों झुकूं बार-बार, मैंने हमेशा एक्शन लिया है। तो इस पर्सन को कभी-कभी मूड स्विंग्स की एनर्जी है, क्योंकि जब ये स्ट्रेस में आते हैं तो कभी भी कुछ भी किसी से भी बहस कर लेते हैं, इवन कि घर में भी, फैमिली में भी, थर्ड पार्टी से भी और वर्क प्लेस पे भी। तो ये मूडी इंसान है, तो ये अपने आप को सबसे ज्यादा कंफ्यूज करते हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि ये पर्सन अपने दिलो दिमाग से आपको निकाल नहीं पाते, दिमाग से आपको बहुत स्पाई करते हैं। इनको सोना मुश्किल हो जाता है, काम करना मुश्किल हो जाता है, लेकिन हर बार एक कोशिश होती है कि वो न्यू बिगनिंग करें। कभी-कभी ये पर्सन आपको कॉल, मैसेज, वीडियो कॉल करने की कोशिश करते हैं, अनब्लॉक करने की कोशिश करते हैं, फिर अपने इमोशंस को कंट्रोल करते हैं कि कब तक शायद आपके तरफ से एक्शन हो जाए, जेस्चर हो जाए, आप अप्रोच कर दो। तो इस बीच में आपके पार्टनर कंफ्यूज रहते हैं। लेकिन स्ट्रांगली यहाँ पे है two of swords, two of pentacles की एनर्जी और थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। ये किसी वजह से ये पेनफुल सिचुएशन में है, लेकिन आपसे छुपा रहे हैं, ये पर्सन आपसे छुपा रहे हैं, इसीलिए इस पर्सन को थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है कि आपके विश्वास को जीतना और आपको मनाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है।
लेकिन ये अपने इमोशंस को भी इग्नोर करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन वो मिलने की भी कोशिश कर रहे हैं कि वो आपके साथ टाइम स्पेंड करे, बात करे, ये हिम्मत जुटा रहे हैं, ठीक है। ये अपनी पहचान आपको नहीं दे रहे हैं कि इनके लाइफ में क्या चल रहा है, इनकी जिंदगी में क्या चल रहा है, ये अपनी पहचान आपको नहीं दे रहे हैं। और कुछ इनका ईगो सेटिस्फैक्शन वो कंट्रोल कर रहा है। तो ये पर्सन मूडी है, लेकिन इतना आसानी से आपके इमोशंस को और प्यार को वो नहीं जीत सकते, इसलिए ये थोड़ा इमोशनल होकर आपको पाने के लिए झूठ का सहारा भी ले सकते हैं। देखिए, प्यार यहाँ एक दूसरे से है, टू ऑफ कप्स की भी एनर्जी है, प्यार एक दूसरे से है, बट यहाँ पे समझने की कोशिश नहीं कर रहे हैं आप दोनों, जहाँ अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल नहीं है। देखिए, आपके पार्टनर की लाइफ में कोई थर्ड पार्टी है या पेरेंट्स भी हो सकते हैं, अदर कोई हो सकते हैं, यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग उनकी नहीं हो रही है। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर ट्रैवल करने वाले हैं, ठीक है, ट्रैवल करते हुए दिखाई दे रहे हैं या फिर आपसे बातचीत कर सकते हैं। देखिए, बहुत सारे व्यूअर्स के मन में ये भी है कि इनके झूठ इरादे से, झूठे इरादे से क्या ये रिश्ता नेक्स्ट लेवल पर जा सकता है या नहीं जा सकता है। ये हमारे कुछ व्यूअर्स की एनर्जी, लेकिन फिर भी आप उन्हें, उनका इंतजार कर रहे हो। तो देखिए बाबू, इनकी इन इमोशंस में आप शामिल हो, लेकिन ये मूडी इंसान है, लेकिन ये मिलने की प्लानिंग करते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन, क्योंकि फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी भी है, तो फोर ऑफ वॉन्ड्स की भी एनर्जी है, फोर ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। ये पर्सन आपकी यादों में है, लेकिन आप मौका उन्हें नहीं दे रहे हो, ठीक है। आप अपने ऊपर ज्यादा फोकस कर रहे हो और आप उन्हें इग्नोर कर रहे हो। आप इग्नोर कर रहे हो तो ये इनके दिमाग में तो है बाबू, ठीक है, ये इनके दिमाग में है और आपको मनाना मुश्किल हो रहा है, लेकिन आपके पीठ पीछे कहीं ना कहीं ये पर्सन आपको स्पाई कर रहे हैं, ठीक है। देखिए, बैलेंस करना चाहते हैं, ठीक है, ये बैलेंस करना चाहते हैं और आपका सपोर्ट लेना चाहते हैं, मिस कर रहे हैं वो, ठीक है, आपके तरफ बढ़ना भी चाहते हैं। इनके इरादे देखिए, देखिए आपकी खामोशी और आपका परिवर्तन, ये चीज उनको डिस्टर्ब कर रहा है। लेकिन सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, आप दोनों के बीच में टावर आया है या इनके लाइफ में टावर आया है, ये सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी कहीं ना कहीं इस पर्सन के मन में डर है। यहाँ पे धोखे मैं नहीं कहूंगी, हाँ इन्होंने इन्होंने आपसे झूठ कहा है, लेकिन इस वक्त डर है कि कहीं इनके लाइफ में कोई टावर ना आ जाए अगर आपने इन्हें वो अटेंशन, वो प्यार नहीं दिया। क्योंकि कुछ आपके परिवर्तन और कुछ आपकी खामोशी, कुछ आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ, लेकिन ये मिस बहुत कर रहे हैं और ये फिलहाल आपके साथ बैलेंस भी करना चाहते हैं। तो देखिए, ये सब तो इनके थॉट्स से दिमाग में चलते हैं जो आपके पीठ पीछे हैं, लेकिन आप उन्हें इग्नोर कर रहे हो या आप ही खामोश हो गए, मतलब आपकी तरफ से एक्शन नहीं हो रहा है, ठीक है। और ये आपके साथ बैलेंस क्रिएट करना चाहते हैं, अप्रोच करना चाहते हैं, लेकिन ये झूठ भी कह सकते हैं आपको अपनाने के लिए, इस रिश्ते पे वर्क करने के लिए ये पर्सन झूठ भी कह सकते हैं।
और ये झूठ बोलने में मास्टरमाइंड हैं। आपको इमोशनल बनाना चाहते हैं और आपका प्यार पाना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे क्लियरिटी मुझे नहीं दिख रही है। बस ये सोच रहे हैं कि वो आपको कमिटमेंट दे और बैलेंस करें, लेकिन ये मिस कर रहे हैं। यहाँ मूडी इंसान है, ये एनर्जी जो है मूड स्विंग्स की है, लेकिन ये मिस कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे आपकी परिवर्तन जो है इसका असर उनके दिल और दिमाग पर हो रहा है, या आपकी खामोशी या आपका बदलाव, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स आपने अपने जीवन में परिवर्तन किया है, खामोश हो रहे हो, लेकिन ये झूठ कह सकते हैं। और झूठ कहने से सबसे बड़ी बात यहाँ इन्हें डर भी है, क्योंकि आपको मनाना, जिंदगी में लाना थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा है। तो सौ सवाल आपके होंगे, जवाब इनके बिल्कुल नहीं होंगे, वो वाली बात है। तो ये है आपके पार्टनर्स की फीलिंग्स, आपके पीठ पीछे आपके बारे में क्या सोच रहे हैं और वो क्या प्लानिंग कर रहे हैं। तो आप देख लीजिए, कार्ड्स भी देख लीजिए और इनके मन का डर झूठ भी देख लीजिए, ठीक है। लेकिन ये हर हाल में आपकी तरफ बढ़ना चाहेंगे। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। God bless you and thank you.